हलो दोस्तो विल्कम बैक टू दे बंजारा बॉय और अभी मैं अपना स्कूटी का टायर चेंज कर रहा हूं क्योंकि अभी बहुत सारे वैली क्रॉस करना है मुझे केदार ना जाना है और रास्ते अभी बनी रही हैं चार धाम पर योजना के अंतरगत तो टायर मुझे लिया हूं तो भी मैं टायर बदल रहा हूं उत्रा खंड का मतलब यह मौंटेन और ली मौंटेन सिर्फ मौंटेन ही मौंटेन मिलेगा दोस्तों इतने सारे वैली इतने सारे रिवर और अंडर कस्ट्रक्शन सारे चली रहे थे मोचली हर जगा और इन रास्तों पे गाड़ी चलाना वो भी टू वीलर और साथ ही मेरा यह जी स्कूटी बहुत साथ दिया मुझे फाइनली मैं कैसे कैसे पहुचा मेरा पेट रागनार को भी बहुत जगा पर उसके फ्रेंड्स काफी मिल रहे थे और काफी खुस भी था वो पुत्राखंड में आपको छोटे छोटे ज़रने काफी जगा मिलेंगे और घोड़े और खचड़ का तो कहना ही नहीं है गाड़ी ध्यांसे चलाना दोस्तों क्योंकि लैंड्स लैड़ यहां बहुत ज़्यादा होती है आप फील कर लोगो कि कहां से ज़्यादा लैंड्स लैड होता है किसी एक जगह रूपना नहीं है जहां पे साइड में आपकी मॉंटेन और लैंड साइड ज्यादा होता है बोर्ड सारे हर जगह आपको मिलेंगे वर्निंग बोर्ड और वर्निंग बोर्ड को हमेशा फॉलो करना होगा दोस्तों उत्रा घंड में अगर आपको रोड ट्रीप क लिटका हुआ था तो उससे नीचे गिराया गया बहुत अद्बुद्रिस से था यह डराऊना काफी ज़्यादा था रास्ते में आपको डेली डैम दिखेगा और यह बहुत सारे मॉंटेन के बीच में यह बहुत बड़ा डैम है और काफी खुबसूरत मजारा यहां दिखत सकते हो काफी अद्बुद में जारा दोस्तों देख सकते हो आप संराइजिंग यहां देखो गया आपको बहुत खुबसूरत लगेगा कि के दारनाथ की और निकला था बट रास्ता ब्लॉग हो गया एक चटान गिर गया था तो अभी रिटर्निंग के दौरान राफ्टिंग प्लेस देखा मैंने तो मैं सोचा राफ्टिंग कर लेता हूँ मैं अपने डौगी को गाड़ी में भेज दिया बेस पॉइंट पे और मैं अभी राफ्टिंग के लिए निकला हूँ और यह रिशी की एस की तरफ जाये गए इंडिय पे आप गंगा मैया का दर्शन कर सकते हो बहत साफ पानी मिलेगा आपको सारे माउंटेन के बीच में आप राफ्टिंग का भी मज़े उठा सकते हो मातरे हजार रुपिया में धाए गंटे आप सफर करो राफ्टिंग में बहुत ज्यादा सेफ रहेगा दोस्तों गाइड भी रहेगा लाइफ जैकेट रहेगी डूब हो गए नहीं आप दोस्तों मेरा राफ्टिंग का प्लान नहीं था मेरा रिशिकेश का प्लान आफ्टर किदारनाथ से रिटर्निंग का था बट मैं सोचा वापस जाओ इतने दूर तो कोई फायदा नहीं है तो मैं राफ्टिं मेरा डोगी का मैं तो मैं तुकत जाओ प्लान आफ्टर का चाओ से समय किता है एक से उतला है नहीं है बंधिस शोग्यम हुआ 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 हुआज हुआ है को तो मुआ है प्लान नहीं हुआ है हाँ तिये खार्थे किसे नचा करा नचका कर मैं म需गिए भी सो辻 जाली… यह दोस्तों ये वही जूला है जो लक्षमन जी ने जूट के सहारे इस नदी को पार किया था और इसे मजबूत बनाने के लिए स्वामी विशुगा नंद के प्रेवना से कलकत्ता के सुरजमन ने 1889 में इसे लोहे का बनाया बड़ अफसोस की बात है 1924 के पार्ड में भी ये भाग गया फिर उसके बाद दुबारा मजबूत ये जूला बनाया गया लोश्टों मैं अपनी रैगनार को छोड़ के गया था करीबन दो गंटा हो गया और अभी मैं पहुचा हूँ इसके पास और यह आइटिंक बहुत ज्यादा अपसेट है होगी आवा भगा अपकप आवा कम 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 सॉरी सॉरी मेरा रैगनार मुझे कभी नहीं छोड़ता और अपको उसकी बात है राफ्टिंग के दोरान मेरी सी केस में उसे छोड़ दिया था बट अब मैं उसे लेके जा रहा हूं केदारनाथ दोस्तो आप प्लीज इस वीडियो को पूरा देखना एक ऐसा पहला फ्टेट जर्मन से पर्ट जिसे मैंने कदारनाथ करवाया और दोस्तों आप देख सकते हो दोस्तों किदारनाथ आने के लिए आपको सबसे पहले सोन प्रयाग आना पड़ेगा और सोन प्रयाग से आपको गौरी कुंट का बाई टेक्सी आपको मिल जागी 30 रुपय चार्ज लेगा दोस्तों पर हिट का और गौरी कुंट से मैं अब चला ट्रेकिंग की और झाल झाल ग्लेशियर दिखने लगा आपको उसकी ओपर नंदी में या बैठी वी है आप मेर पसका माम दिया है अब तासी जाबा हो गया है यह जो नदी देख रहो आप यह मन दाकनी नदी है बहुत ठंडा पानी है दोस्तों दोस्तों सफर बहुत लंबा है सायद दिन बर लग सकता है किदारनाथ पहुशने के लिए और आपको छोटे छोटे स्टेप लेने होगे क्योंकि जैसे चैसे आप उपर चाओगे ऑक्सीजन की कमी होते जाएगी आप जितना जल्दी करोगे आपकी सासे फूलने लगेगी है कि वाटर बोटल लेने का जरूवत नहीं है पानी आपको हर 200-300 मेटर पे जहरने के माधियम से नल के माधियम से आपको मिलेगा और बहुत मीठा पानी दोस्तों ममदाकनी का रिवर का पानी आप उने लेगा शाम के छे बजने चले हैं और आई थिंग 70% डिस्टेंस ही कम्पलीट हुआ है एक्षुली में दोस्तों काफी ज्यादे रेश्ट करते वे जा रहा क्योंकि मेरे साथ बहुत सारा बैग है रात हो गई घबराने का नहीं है आपको हर जगा लाइट्स मिलेगी दोस्तों कि अधारनाथ पहुझ गया हूँ और अभी जो समय हुआ है करीबन नौ बजे हैं अभी नौ बज गया और मैं किदारनाथ पहुझ गया काफी थक गया हूँ सुबह से कंटिनिवस चली रहा हूँ मैं और यहां की स्लोप बहुत ज्यादा है अभी मैं टेंट लगाने का जगा ढूंड रहा हूँ इन पहाडों के बीच मैं टेंट लगाया हूँ आप देख सकते हो और शूरी की रोशनी मेरी आखों के पड़ रही है और यह पीछे का नजारा यहीं केदारनात मंदिर इस्तित है मैं भी आप लोगों को केदारनात मंदिर दिखाऊंगा जो भगवान शंकर गुदावरी नदी के पवित्रे तड़ पर इस्तित स्वच्छ रद्वादी परवत के शिखर पर निवास करते हैं जिनके दर्शन से शिख्र सारे पाप नेस्ट हो जाते हैं उन्हीं त्रियंबेकेश्वर भगवान की मैं इस्तूति करता हूं जै शीवशंकर किदारनाथ में मंदिर से पहले आपको गंगा मंदागनी शर्षवती माता का मंदिर आपको मिलेगा दोश्तों मंदाकनी नदी में अपश्नान करना ना भूले दोश्तों इसनान करके भी पूजा करें दोस्तों हिमाले पर्वत की गोद में केदारनाज मंदीर बारा जूतिलिंग में समलित होने के साथ चार धाम और पंच केदार में से भी एक है इसका निर्मान पांडो वंस के जैन में जैने करया था यहां इस्थित स्वाइम भूमी शिवलिंग अती प्राची ने दोस्तों आदी शंक्राचार ने इस मंदीर का जिर्नो धार करवाया 2013 के दोरान भारत के उत्राखंड और हिमाचल परदेश राजों में अचानक आई बाड और भूशकलन के कारण के दार नाथ सबसे अधिक प्रभावी छेतर रहा दोस्तों मंदीर की दिवारे गिर गई और बाड में बह गई इस एतिहासिक मंदीर का मुख्य हिश्चा और सदियों पुराना गुंबद सुरच्छीत रहे लेकिन मंदीर का परवेश द्वार और उसके आसपास के इलाका पूरी तरह तबाह हो गया दोस्तों अगर आप उत्राखंड में आए हो तो दो नात एक बद्री नात और एक केदार नात ये बहुत ही प्रमुक तिरसिस तहले दोस्तों और दोनों को दर्शन का बड़ा ही महत्तो है दोस्तों केदार नात की संबन में लिखा है कि जो वैक्ति केदार नात के दर्शन किये बिना बद्री नात की यात्रा करता उसकी यात्रा निश्वल जाती है और केदार नात सहीत नर नरायन मूर्ती के दर्शन का फल समस्त पापों के नास पुर्वक जीवन मुक्ती की प्राप्ती ब दमदम धम दुकना दानन्दाया ओम नम निठलक्षाया ओम नम भस्मांगाया ओम नम धिमसेला वर्डाया अमदाया दिधिमितियन्दाया अईएदी जएववणन दिधि मुट्स चलाओया अमुट्स भी मुट्स अभ खिल थे मुट्स प्रिस यह झाल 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 चलो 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 चड़ना जितना ही मुश्किल उतरना उतना ही ज्यादा असान लग रहा है दोस्तों दोस्तों मेरा पेट का बात ही कुछ निराला है अगर आपके नजर में कहीं भी ऐसा कोई पेट मिले तो मुझे बताना मुझे नहीं लगता होगा कि कोई ऐसा पेट होगा जो इतना लंगा ट्रैकिंग करके वापस जा रहा है अगर आपको हेलिकॉप्टर से आना है दोस्तों तो 2300 रुप्या प्राइस है आने का और चाने का टोटल मिला करके 5000 आपको हेलिकॉप्टर का प्राइस पढ़ जाएगा का अगर आपको काफी बड़ा सा आइस स्लाप मुझे दिखाएए और यह काफी लंबे समय से मेल्ट हो रहा है अब जब तक विंटर सीजन नहीं आएगा तब तक यह मेल्ट होना बंद नहीं होगा दोस्तों अब बहुत बड़ा केव सा बन गया ही है बेचारा रैगनर तु वापस आने के पाद आप रैगनर का हालत देख सकते हो बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है उसकी ताहरों में और मेरे उसकी ताहरों में विए